नमस्कार, Chachi ki rasoi में आपका स्वागत है और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ तोरई की सब्ज़ी। ये दिखती तो बहुत साधारण सी सब्ज़ी है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा गुणकारी है। इसमें बहुत सारे गुण होते हैं, बहुत सारे विटामिन्स होते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। ये लिए हमने एक किलो हरी हरी ताज़ा वाली तोरई आपको बाज़ार से लेकर आनी है। ये देखिए, दो तरह की तोरई आती है, एक गलगल तोरई आती है और ये देसी तोरई आती है। अब हम इसको दो तीन बारी पानी से धोकर अच्छे से पानी से निकाल लेंगे। इसके बाद हम इसको क्यूब्स में भी काट सकते हैं और गोल गोल भी काट सकते हैं, जैसे आपकी इच्छा हो वैसे आप इसको काट लीजिए। इस तरीके से पीलर की सहायता से इसको छीलना है। ये देखिए, इस तरीके से छील लेंगे। बच्चे हरी सब्जियां नहीं खाते हैं तो उनको खिलाना ज़रूर सिखाना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। ये देखिए, छिलकर तैयार हो गई है। ऊपर ये टाइट वाला पार्ट होता है, इसको हम हटा देंगे। पूरा नहीं हटाना है, थोड़ा सा डंठल इसमें रखना है। इससे क्या होगा, तोरई कभी-कभी कड़वी आ जाती है, तो ये वाले डंठल आपको दो चार डंठल इसमें डाल देने हैं, जिससे क्या होगा, सब्जी बिल्कुल कड़वी नहीं बनेगी। ये देखिए, अब हम इसको क्यूब्स में काटेंगे, लंबी वाली सब्जी बनाएंगे, लंबी लंबी काट कर इस तरीके से, इससे टेस्ट और अच्छा आएगा। ये देखिए, सारी कट कर तैयार हो गई है और दो हरी मिर्ची भी कट कर ली हमने। अब हम सब्जी छोंकने की तैयारी करते हैं। ये लिए हमने कढ़ाई और इसमें डाल रहे हैं हम दो चम्मच सरसों का तेल। और इसको अच्छे से गर्म होने देंगे। ये देखिए, धुआं उठने लगी है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। ये इस एक टिप्स है, क्योंकि सरसों के तेल में थोड़ा झांक आती है।
अब डाल रहे हैं हम एक चम्मच जीरा और साथ ही डाल देंगे एक चम्मच राई और थोड़ा सा डालेंगे हींग। हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, इसलिए इसमें थोड़ा सा ज़्यादा डालें। राई चटक चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इससे इस तरीके से तेल में डालने से रंग अच्छा आता है। अब हम सारी तोरई इसमें डाल देंगे। अब साथ ही डाल देंगे दो हरी मिर्ची कटी हुई, उन्हें भी डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। तोरई की सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट होती है और जिन्हें वज़न कम करना है, वेट लॉस करना है, उनके लिए तो बहुत आसानी से इससे वेट लॉस हो जाता है। और जिन लोगों को हार्ट रोग होते हैं उनके लिए तो बहुत फ़ायदेमंद होती है। कोलेस्ट्रॉल को कम करने में बहुत फ़ायदा करती है और सबसे बड़ी बात, प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए ये बी कम्प्लेक्स का काम करती है और जिन लोगों को हड्डियों की बीमारी होती है उनको भी बहुत मदद करती है।
इस सब्ज़ी में कैलोरीज भी बहुत कम है। सबसे बड़ी बात, ये पाचन शक्ति को बढ़ाती है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक। इसमें हम काला नमक डालेंगे, इसलिए हम नमक थोड़ा ही डाल रहे हैं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और ढक कर दो मिनट के लिए इसको पकने देंगे। इस सब्ज़ी में पाचन वाले फाइबर बहुत ज़्यादा होते हैं, तो ये बहुत ही अच्छी सब्ज़ी है, इसको ज़रूर बनाएं। ये देखिए दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए इसमें थोड़ा सा पानी रिलीज़ हो गया है। इसमें खुद में ही पानी होता है, तो इसमें पानी डालने की वैसे ज़रूरत नहीं है। अगर थोड़ा आप आधा कप डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से पककर तैयार हो गई है ये। अब हम डालेंगे इसमें मसाले। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, साथ ही डालेंगे धनिया पाउडर। डेढ़ चम्मच हम धनिया पाउडर डाल रहे हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस को लो फिल गैस को लो मीडियम फ्लेम पर रखना है। ये देखिए बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी होती है और बहुत ही पाचक शक्ति इसको बढ़ाती है। और जिन लोगों को हाई प्रेशर रहता हो, हाई ब्लड प्रेशर रहता हो, उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होती है। ये डाल रहे हैं एक चम्मच अमचूर पाउडर और इसे मिक्स कर देंगे। इस सब्ज़ी में बहुत सारे विटामिन पाए जाते हैं। विटामिन ए, विटामिन सी और बी कम्प्लेक्स तो बहुत ज़्यादा पाया जाता है। ये डाल रहे हैं काला नमक और इसे मिक्स कर देंगे। इस सब्ज़ी में विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जिससे बालों में और स्किन में बहुत फ़ायदा होता है। इसलिए ये सब्ज़ी बहुत गुणकारी है। प्लीज़ आप इसको बनाकर अपने बच्चों को खिलाएं। ये डाल रहे हैं हम आधा कप पानी, इसलिए डाल रहे हैं ताकि जो मसाले हैं अच्छे से इसको एब्जॉर्ब कर लें। ये देखिए अब हम इसको थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे, दो मिनट के लिए, ताकि ये मसाले अच्छे से इसमें रच बस जाएं। ये देखिए ये हमारी लाजवाब सी रच शानदार सी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। कोई गरम मसाला नहीं डाला हमने, कोई बहुत सारे एक्स्ट्रा मसाले नहीं डाल रहे हैं। बहुत साधारण सी सिंपल सी सब्ज़ी है और रोज़ आप इस तरह की सब्ज़ी बनाकर खाइए।